आज हम सीखेंगे Tandoori Chicken कैसे बनाते हैं। आइए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है Chicken leg piece और उसमें इस तरीके से कट लगाना बहुत ज़रूरी है, तभी सारे मैरिनेशन अंदर तक जाएंगे, चिकन बहुत अच्छी तरीके से कुक हो जाएगा। सबसे पहले हम फर्स्ट मैरिनेशन के लिए इसमें डालेंगे एक नींबू का रस, अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट, कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार। इन सबको हमें अच्छी तरीके से चिकन के ऊपर मैरिनेट करना है और इसे हमें एक घंटे के लिए एटलीस्ट रखना है। याद रखिए फर्स्ट मैरिनेशन आपको एक घंटे के लिए रखना ही रखना है, बट अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आठ से दस घंटा या ओवरनाइट रख सकते हैं फ्रिज में। इससे क्या होगा, चिकन में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और साथ ही साथ चिकन बहुत टेंडर कुक हो जाएगा। सेकेंड मैरिनेशन के लिए मैंने लिया है hung curd. इसे हम अच्छी तरीके से बीट कर लेंगे सबसे पहले। उसके बाद इसमें हम एक स्पेशल सा चीज़ करेंगे। सरसों का तेल को ना मैंने बहुत अच्छे से गर्म कर लिया जब तक उसमें धुआं ना आ जाए। फिर उसमें एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डालें, इसे मिक्स करें और इसे दही में डाल दें, फेटी हुई दही में। इससे क्या होगा, एक तो दही में थोड़ा अरोमा आएगा, प्लस जो चिकन तंदूर बन के तैयार होगा ना उसमें ऑटोमेटिक रेड कलर आ जाएगा, आपको कोई कलर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। सो या उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, chaat masala डालेंगे। उसके बाद garam masala डालेंगे, Kasuri methi डालेंगे और उसके बाद हम क्या डालेंगे, अगर आपके पास काला नमक होगा ना तो वो भी आप ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। मेरे पास ख़त्म हो गया था और मैंने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड किया स्वाद अनुसार। इन सबको हमें अच्छे तरीके से मिक्स करना है और इसमें हम चिकन डाल देंगे। कौन सा चिकन? जो हमने अभी अभी मैरिनेट करके रखा था वही चिकन को। और फिर इस दही वाले मिक्सचर में हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अगर आपके पास कोयला होगा ना तो इस स्टेज में आप इस पर कोयला का धुंगार दे सकते हैं। यहाँ मैं मैसूर में रह रही हूँ और मुझे कोयला मिलना थोड़ा टफ हो जा रहा है, इसीलिए मैं धुंगार नहीं दे पाई, बट अगर आप दे सकते हैं ना तो बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। सो, इसे अब हमें रखना है कम से कम आधा एक घंटे के लिए और बस इसे हम ओटीजी में बेक करेंगे। वन एटी डिग्री सेल्सियस पे हम इसे 40 से 45 मिनट तक बेक करेंगे। फिर 15 मिनट के लिए हम 230 डिग्री पे बेक करेंगे। इससे क्या होगा ना, इसके ऊपर बहुत अच्छा लाल एकदम कलर में चिकन कुक होके रेडी हो जाएगा। और ये जो मैरिनेशन है ना, मैं थोड़ा ऊपर से भी डाल रही हूँ क्योंकि इससे ना बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो मैरिनेशन आप हटाए नहीं, जो बचा हुआ मैरिनेशन है वो सब चिकन के ऊपर डाल दे। और जैसे कि मैंने hung curd यूज़ किया था ना, तो ये मैरिनेशन बहेगा नहीं, ये इसके ऊपर ही स्टिक हो जाएगा, तो खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा। सो देखिए ये बेक हो गया, बट अब मुझे इसे बास्टिंग करना है। तो सबसे पहले मैं इसके ऊपर Butter लगाऊंगी अच्छे तरीके से। Butter लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है। और वो जो सेकंड मैंने बेक वाला टेम्परेचर बताया था ना, वो अब करना है। तो अभी तो चिकन पूरा कुक हो चुका है, बट इसे मैंने वापस से बेक किया है Butter लगाने के बाद। और ये देखिए कितना अच्छा स्वादिष्ट दिख रहा है। चिकन भी बहुत टेंडर हो गया, बहुत गर्म था इसलिए मैंने थोड़ा सा पार्ट खोला है। बट या गाइस, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो do try this recipe and follow my channel.